Hello coders, welcome back. इस वीडियो में हम tooltips के बारे में डिस्कस करेंगे। बूटस्ट्रैप ने tooltips के लिए क्या किया हुआ है कि इनबिल्ट आपको इंटीग्रेशन दिया हुआ है अपने प्लगइन का, बट tooltip क्या होता है, पॉपर के ऊपर रिलाय करता है। पॉपर मिन डॉट जे एस एक प्लगइन है, है ना, जावास्क्रिप्ट प्लगइन। ये बूटस्ट्रैप ने इंक्लूड किया बंडल में, लेकिन इसलिए आपको अगर, अ, मीन्स tooltip यूज़ करना है तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, इनिशियलाइज करना पड़ेगा, क्योंकि ये ऑप्ट इन है। ऑप्ट इन का मतलब क्या होता है, आपको इनिशियलाइज करना पड़ता है, बाय डिफॉल्ट ये इनिशियलाइज नहीं होता। ओके, तो ये सारा ओवरव्यू दिया हुआ है tooltip का कि ये डिसेबल्ड और डिसेबल एलिमेंट में ट्रिगर करना है तो उसको एक रैपर एलिमेंट देना होगा, क्योंकि वो डिसेबल्ड है, है ना, क्योंकि डिसेबल्ड के ऊपर होवर का मीन्स इफेक्ट नहीं होता, पॉइंट इवेंट वर्क नहीं करता डिसेबल के ऊपर। ठीक है, तो अगर आपको किसी भी tooltip को इनिशियलाइज करना है तो ये जावास्क्रिप्ट आपको कॉपी करना अपने स्क्रिप्ट फाइल में डालना होगा। ओके, तो अभी देखते हैं tooltip दिखता कैसे। जैसे आप इस प्लेस होल्डर के ऊपर होवर करेंगे तो ये जो स्ट्रक्चर आपको होवर पे आ रहा है ये ही है tooltip. ओके, तो अगर अभी पेज पे आपको tooltip चाहिए तो आपको क्या करना होगा, मैं एक स्निपेट लेके, ये सारे tooltip एग्जांपल हैं, है ना, जैसे आप यहाँ tool tip on top, tool tip on right, bottom, left. Okay, तो ये स्निपेट मैं एक बार आपको अपने पेज पे लेकर दिखाता हूँ। ठीक है, अगर मैं इसको ले लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे bootstrap tooltip ऐसा कर देते हैं। ओके, देन मैं इसको सर्वर पे देखता हूँ। देखिए मैंने क्या किया है, अभी सिर्फ एच टी एम एल को इस पे डाला हुआ है ना, स्निपेट को, और आप देखेंगे कि tooltip वर्क नहीं कर रहा है, बट एक टाइटल आ रहा है ओवर पे, tool tip on right, tool tip on bottom, tool tip on left. तो इसे वर्क कराने के लिए क्या करना होगा, जावास्क्रिप्ट है ये हमें पेज पर डालना पड़ेगा, इसीलिए इसने बताया, बूटस्ट्रैप ने बताया है कि ये ऑप्ट इन है। ठीक है, तो ये मैं यहाँ डाल देता हूँ। अभी क्या हो गया, पूरे पेज के लिए एक्टिव हो गया है। ठीक है, क्योंकि data B S toggle equal to tool tip को हमने सेलेक्ट किया है क्वेरी सेलेक्ट ऑल के थ्रू। ये देखिए, अब मैं एक बार रन करके इसको देखता हूँ। ये देखिए tooltip वर्क कर रहा है। ठीक है, अब बेसिक स्ट्रक्चर देख लेते हैं। किसी भी बटन में tooltip अगर देना है तो data B S toggle equal to tool tip हमें देना पड़ेगा।
Then placement, database placement के अंदर डालना पड़ेगा कि वो टॉप होगा, बॉटम होगा, राइट होगा कि लेफ्ट होगा। एंड टाइटल, टाइटल में क्या होगा जो आपको देना है, टाइटल मीन्स टूल के अंदर का कंटेंट, ठीक है। तो इतना करने के बाद और ये स्निपेट ऐड करने के बाद ये एक्टिव हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा टूल टिप। आप एक बार डॉक्यूमेंटेशन चेक कीजिए, कुछ डाउट हो तो कमेंट कीजिए, ठीक है। इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक एक सब्सक्राइब मुझे ज़रूर मोटिवेट करेगा और वीडियोस बनाने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।